बाबुल की ए गुडिया, खर की लक्षिमी बेटिया बाबुल की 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 बाबुल ढूर झाल जाज.. लुलुलुलु.. हमेशा मुझे कुछ देखने वाली है अज कुछ देखने वाली है अज खुद उदास है तो फिर क्या सोच रही है लक्षमी अकाशा अरधर्ती मिलते हुए दिखाई तो देते हैं पर के सच मुझ मिलते होंगे जो हकीकत जानते हैं उनके लिए नहीं मिलते, पर जो मानते हैं की मिलते हैं, वो उन्हें शितिज का नाम देते हैं तो हमें किसका साथ देना चाहिए लक्षमी। हकीकत का या शितिज का कि परेशानी तुम चारों बहनों को खाय जा रही है आज मेरी बेटियां बड़ी हो गई अपनी परेशान या अपनी बाते चुपाने लगी है फिर भी तुम लोग चुपा नहीं सकते कल जो कुछ भी हुआ मुझे लगा वो एक गलत फहमी थी पर तब से तुम चार बेटियों को मैं देख रहे हूं कुछ बात तु जरूर है क्या तुम मुझे नहीं बताऊगी? क्या बात है? मैं जानती हूं कि मेरी बेटिया ऐसा कोई काम नहीं करेगी जिसे उसे नजर चुकानी पड़े सच बता तू क्षिदिट से प्यार करती है? जानती है तू क्या बेटिए से उसे जहरे हूं झाल हूं जानती है जानती है झाल हूं जानती है झाल झाल तुम्हें अपने कमरे में रहने के लिए कहता ना आज तुमने साबेद कर दिया कि मेरी तुम्हारी बारे में जो राय थी वो बिल्कुल सही थी हमारे चांड जैसे परिवार पर लगा तुम्हें काला दाग अब यहां खड़ी खड़ी मेरा मूह क्यों ताक रही हो अपने कमरे में जाओ और कभी मेरे सामने मता ना जाओ तुम दोनों इतनी राद गए यहां क्या कर रही है हमारे घर की बहु बेटिया दिन धलने के बाद घर से बाहर नहीं निकलती यह सब भेता भी अब तुम्हें सिखानी पड़ी गी चलो अंदर चलो चलो bye guys. take care man. see ya। sorry papa तेर हो गई कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं लेकिन अगर आज तु मेरे साथ नाश्ता करता हो तो मेरा आज का दिन अच्छा जाता खेर, छोड़, बता, तेरा सापोतरा का ट्रिप के साथ था फिन्टास्टिक पापा, पापा हिंदुस्तान के सामने और उसमें अपनी गुजरात के सामने लंडन कुछ भी नहीं है वाट ख्लाइम डाइट, क्या वेदर था अब टेलिंगी उस फिन्टास्टिक भी नहीं मिलेंगे हाँ हमारी एक जिवर के फंदुन यह हैं हकीकत आकाश और धर्दी कभी नहीं मिलेंगे तुम चाहे कुछ मत कहना लेकिन तुम हरी आखों में मैं साफ देख सकती हूं बच्पन से चुप-चुप कर मेरे आसू, मेरे दर्द, मेरी परेशानिया देखती आई हो तुम तो क्यों मैं तहरी परेशानिया नहीं समझ सकती हूं पर भी मैं कुछ नहीं कर सकती हूं क्योंकि मैं एक आउरत हूं हम एक बेटी ही, बहन, बत्नी और बवु बन सकते हैं लेकिन एक बेटा, भाई, बत्नी याब बाप बन के कोई फैसले नहीं ले सकते आज भी आमें उनी की बात पत्थर की लकीर समझनी पड़ती हैं ना चाहते हुए भी आमें इसे ही मानना है और इसी के साथ चलना है मा, मैं समझ रही हूँ अब क्या कह रही हैं मैं आपकी बेटी हूँ और बेटी होने का फर्ज ही निभाऊँगी मैं जानती हूँ मुझे अपने हकीकत के साथ ही होना है और मेरी हकीकत में और कुछ कहने की जरूरत नहीं है आप दोनों नहीं आ रहा है कि आप दोनों ती टेंशन में क्यूं है आप दोनों मेरे बिना भी ये डांस कर सकती है कि लक्श्मी मैंने ये गाना हम तीनों को ध्यान में रखकर त्यार किया है और हमारे पास इतना वक्त भी नहीं है कि हुं कों द्सरा दास सीखे और कल ही कर भवा है अ zostaल है यह कतले नहीं, हम तौनों कुछ बहुत करकर यह इस यह नहीं पर पिछली बार ने यूवराज के कहने पर माफ कर देंगे हम यूवराज से कहेंगे कि वो बापुजी से जाके बात करें चल चल अब दो ने इतने राको कहां जा रही है देदी यूवराज के पास कौने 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 मैं गोरी ये दुर्गों अर तुम यूवराज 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 सुनों ना तुमें ना हमारे मतस करनी होगी तेकि भी एटिरी यूवराज से बात कर लोगा लेकिन तुम्हें पता आनकी क्या बात करनी है। पता है, पता है। चल चल उसे पता है। दीदी, उसे कैसे पता होगा। अरे हाँ। युम्राज, सुनो ना युम्राज। क्या होगा दीदी। कलना गर्भा है। और हम दीदी के लिए सुप्रैस डांस करने वाले हैं। और उसमें लक्षमी भी है। और लक्षमी का कलवा होना बहुत जरूरी है। तो तुम बापुजी के पास जाके कह दोगी कि लक्षमी को माफ कर दे। प्लीज। ठीक है। मैं लक्षमी से कहूंगा की व। बापा को माफ कर दे। चलड़। आप ने गौर किया। उसने क्या करा। हाँ.. उसने करा कि व। लक्षमी को कहेगा की पापँजी को माफ कर दे। उसे उल्टा कहना है। हाँ.. युवराज.. जी शोने दो ना दी युवष्यभाज दी ऑगल síूभाज! हो hell फिर आप अब क्या है दी गव Glue अब आ वैंट मिल्क्षमे के पास यह में पुची के पास साक लेदि अब है मेरी माताओं मुझे सुबा सबसे पहले पापा के पास जाकर लक्षमी को माफ करने के लिए कहना है सुन लिया मेरे जाते हुए मुझे रात के दो बजे प्लीज मुझे आराम से सोने दो प्लीज जाओ शी कैदिदी यह जो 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 जैश्री कृष्णा पापा जैश्री कृष्णा पीटा वाँ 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 आज तो मेरा दिन बहुत ही अच्छा जाने वाला है मेरे इकलोते बेटे का मुख जो देख लिया मैंने अरे जीव तो रहे बेटा जीव तो बेटा मुझे गर्व है तुछ पर इतने साल लंदन में रहने के बाद भी तू हिंदूस्तानी तरीके नहीं भूला है इसे आज इतनी सुबह सुबह कैसे उठ गया तू हम और कोई चोईस पर तो नहीं था पापा आप मेरी हर बात मानते हैं और आप मेरी हर विश पूरी भी करते हैं पर आज मैं एक विश मांगना चाहता हूँ मांगो बेटा जो चाहो मांगो मांगो वेटा आज तक मैंने तुम्हें कभी किसी चीज के लिए ना नहीं कहा हैं और ना ही कहूंगा लेकिन पर यह ऐसी चीज मत मांगना इसे देते वक्त मुझे दुख हो तो नहीं भावनाओं को चजबात को ठेस पहुँचे या फिर वो बात मेरे उसलों के खिलाफ हो तुम मेरे एकलोते बेटे हो मेरे चिराग हो मैं तुम्हें नहीं कह सकते हैं और मैं जानता हूं तुम जो मांगोगे सोच समझ कर ही मांगो बढ़ो नहीं नहीं बीटा हिच की चाओ मैं जो मांगना है खुले दिल से मांगो नागो पापा ज्यादा नहीं मैं सिर्व यहीं चाहता हूं कि आप गौरी दीदी और दुर्गा दीदी को फंक्शन में उनका सप्राइज दांस करने की परमिशन देढ़ें देखिए सुरेकान भाई ये सेट देखिए अच्छा है मेनका जी पूरे राज पीपला में इतना सुन्दर इतना महंगा सेट नहीं मिलेगा आपको इतने सारे गेने तो मैंने तो कहा था कि कहीं लोग ये ना कहें कि बेटी को विदा तो कर दिया लेकिन खाली आद लेजिए मैं तो उल्टा ये कह रही थी कि इतने सारे तो हैं पर सरस्वती के लिए और गहने मंगवाने चाहिए थे अरे सावित्री वो सब काम छोड़ो यहां आओ गहने देखो मेंका ने खुद अपनी बेटी सरस्वती के लिए चुने हैं देखी न सावित्री बेन यहार कितना प्यारा है अरे वाह इतने सारे गहने मैं तो यह पेनूँगी मेरे लिए भी देखना फुल्गी हां अरे कोई सरस्वती को भी बुला उसे भी तो देखने तो गहने आप लोग गहने देखिए मैं बुला के लात अपना घर खाली करतो और बेटी का सस्वाइब बता नहीं वाकी की तीन में और क्या क्या जाएगा इतने सारे गहने बेटी की शादी तो समाज में नाक उपर रखने के लिए बेटिया ना हुई जी का चंजाल बन गई बस सारी जंदगी बैट कर खाती रथी और जब जाती तो पूरा कपूरा घर खा जाती यह जो सरस्वती को दिया जा रहे ना वो मेरी बहू के लिए जिस दिन इन चार बाधाओं की शादी होगे शायद तब तक मेरी बहू के लिए कुछ बचेगा भी नहीं रच कहा बैदा बाधाओं को सब दे रहें मेरे लिए कुछ ना किया नहीं पूल पुछ ना को दीदी दी चोटी माने कहा बापुजी आपको गहने देखने के लिए बुला रहे है और पता है वो गहने ना चोटी माने पसंद किया आपके लिए बापुजी ने लक्षमी को माफ कर दिया क्या कि नहीं लक्षमी आज शाम के फंक्ष्ण में भी नहीं होगी तर लक्षमी के बना स्वरका करते हैं याई कब कर दांज मतलब गर्वा ऑब शाम को लक्षमी के बिना अगर हम घर्वा करें तो हमेसे मज़ड़े विजा निया आएगा नौ सरस्वती, मैं तुमसे चुड़ीवी कोई भी याद अपने साथ रखना नहीं चाहता हूँ क्यूंकि अब तुम्हारी यादे मुझे तर्थ के सिवाय और कुछ नहीं दे सकती नहीं, गलत मत समझो, मैं तुम्हारी यादे ये दर्थ अपने साथ जरूर रखता पर जब तुम्हें मेरा साथ हंजूर रहे हैं, और तुम किसी और की होने जा रही है, तो फिर तुम्हारे बारे में सोचना भी गलत है सरी सरस्फोती सरस्वती, तुम्हें अब मुझ सिक को यलगने कर सकता, मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं सरस्वती आ रहा हूं मैं आ रहा हूं कर दो हूं